अस्सलाम वालेकुम, welcome to sultani studio 007। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे कि हम diva live application पे होस्टों को कैसे ऐड करेंगे और हम diva live application से हम basic sallery कैसे हासिल कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले जो चीज़ है वो है how to get basic pay, ठीक है। यहाँ पे जो basic sallery है वो हम कैसे हासिल कर सकते हैं, ठीक है, और यहाँ पे होस्टों को कैसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये है एजेंट्स के लिए। देन इसके बाद हम यहाँ पे बात करेंगे कि basic sallery के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए होंगी। Basic sallery, ठीक है, ये चीज़ें हमें चाहिए हों, क्या-क्या चीज़ें हमें चाहिए होंगी। नंबर एक चाहिए होगा हमें इस पे वीडियो, ठीक है, वीडियो ट्वेंटी सेकंड की, ठीक है, वीडियो ट्वेंटी सेकंड की होनी चाहिए। दो, दो नंबर होस्ट जो है उसको मेकअप किया होना चाहिए, होस्ट मेकअप, होस्ट मेकअप किया हो उसने। उसके बाद नंबर थ्री जो है वो होना चाहिए होस्ट का बैकग्राउंड, परफेक्ट बैकग्राउंड होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, परफेक्ट बैकग्राउंड। और नंबर फोर जो है वो होना चाहिए बैकग्राउंड म्यूज़िक, ठीक है, बैकग्राउंड म्यूज़िक। ये चीज़ें होनी चाहिए एक basic sallery जो है होस्ट को लेने के लिए। और देन पाँच नंबर जो है इस पे उसको जो है वीडियो सेंड करनी होगी हमें, ताकि वीडियो अप्रूवल के लिए, कि वीडियो सैलरी जो है वो हासिल करने के लिए वीडियो को सेंड करना होगा, ठीक है। Video, video sent with host ID and agent, agent ID, ठीक है। वीडियो होनी चाहिए उसके साथ जो है नंबर एक पे चाहिए ट्वेंटी सेकंड की वीडियो जब होस्ट लाइव कर रहा हो। नंबर दो पे होस्ट को मेकअप किए होना चाहिए, ठीक है। नंबर थ्री पे परफेक्ट बैकग्राउंड होना चाहिए और नंबर फोर पे बैकग्राउंड म्यूज़िक भी होना चाहिए। उसके साथ वीडियो सेंड करनी होगी होस्ट की आईडी और एजेंट की आईडी के साथ, ठीक है। और बेसिक्स कितनी होगी, ठीक है, ये चीज़ जो है ये हमें जाननी है, ठीक है। तो वीडियो जो होगी इसमें basic sallery होगी वो आपकी ट्वेंटी डॉलर से लेकर आपकी वीडियो सैलरी जो होगी वो फोर्टी डॉलर तक जो है वो लग सकती है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे चलते हैं diva app पे। तो यहाँ पे देखिए हमने दीवा एप्लीकेशन ओपन कर ली है, ठीक है। ओपन करने के बाद अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं एजेंसी सेंटर पे, ठीक है। अगर आपको ये नहीं पता कि आपने एजेंसी कैसे क्रिएट करनी है तो मैं एंड पे भी दे दूंगा वीडियो और ऊपर आई बटन पे भी वीडियो दे दूंगा। आप वहाँ से वो वीडियो देख के आप अपनी एजेंसी भी क्रिएट कर सकते हैं। उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एजेंसी का लिंक भी होगा, ठीक है। आप वहाँ से जो है वो अपनी एजेंसी क्रिएट कर सकते हैं और होस्टिंग भी ज्वाइन कर सकते हैं। होस्ट ज्वाइन करवाने के लिए आपने क्या करना है, एक मेथड जो है वो ये है कि आपने जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है ऐड होस्ट पे, ठीक है। आपने जैसे ही यहाँ पे क्लिक किया, मैं यहाँ पे प्लस पे क्लिक करता हूँ। प्लस पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे अपने होस्ट की जो आईडी होगी आपने वो आईडी यहाँ पे पुट करनी होगी, ठीक है। मैं यहाँ पे कॉल्स कट कर देता हूँ, ये चीज़ें मैंने पिछली वीडियो में बता दी हैं, ठीक है। यहाँ पे आपने अपने होस्ट की आईडी पुट करनी होगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं ये वाली आईडी खुद की ही यहाँ पे कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे सर्च करता हूँ, ठीक है। मेरी यहाँ पे नहीं है होस्ट लिस्ट में, ठीक है। आप यहाँ पे प्लस पे अगर क्लिक करते हैं, इसके बाद प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपने होस्ट की आपने आईडी पुट करनी है और सर्च कर लेना है। जैसे सामने ये चीज़ आ जाती है, ये आने के बाद आपने ऐड पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे उसके पास, आपके होस्ट के पास एक मैसेज चला जाएगा, उसने उस मैसेज से एग्री करना है। और इसका दूसरा तरीका जो है वो है ये आपने इनवाइट फ्रेंड पे क्लिक करना है। इनवाइट फ्रेंड पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से अपना लिंक कॉपी करना है और अपने होस्ट को दे देना है। अगर आप मेरी एजेंसी ज्वाइन करना चाहें तो आप मेरी एजेंसी भी ज्वाइन यहाँ पे कर सकते हैं और आप ख़ुद जो है वहाँ से भी अर्निंग कर सकते हैं। ओवरऑल कंट्री से आप लोग मुझे ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी एजेंसी भी क्रिएट कर सकते हैं। एजेंसी क्रिएट करने के लिए आपको फ़ोन नंबर के साथ आईडी बाइंड करनी होगी। देन ये चीज़ एक क्लियर होगी। इसके बाद जो है अगर आप एजेंट को ऐड करना चाहते हैं, आपको नहीं पता चल रहा, तो आप मुझे इनबॉक्स करें, मैं आपको यहाँ पे, आप मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता देना, तो आपको उस पर भी अलग से एक वीडियो बना के दे दूँगा कि आपने वहाँ से कैसे करना है, ठीक है। बाकी जो है वो चीज़ें मैंने लास्ट वीडियो में बताई हुई हैं, वो आपको आई बटन पे भी मिल जाएगी और एंड पे भी मिल जाएगी, ठीक हो गया। और इसका जो है वो विड्रॉ सेल्फ होता है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग क्लिक करके यहाँ से अपना विड्रॉल भी ले सकते हैं। आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकॉन को लाजमी ऑन कर लिया करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहे।